जैसे जैसे हम spiritual journey में ग्रोइंग, लर्निंग और इवॉल्विंग होते हैं तो हमें KARMIC SE CORD CUTTING करके अपनी एनर्जी को रिकवर कर सकते हैं हम, और करना चाहिए, और उसके बाद उसे रीएस्टेब्लिश कर सकते हैं और इसी के साथ साथ हेल्दी एनर्जेटिक बाउंड्रीज भी क्रिएट कर सकते हैं। तो personal growth के लिए karmic cord cutting करना ज़रूरी है। तो karmic cord cutting किस तरह से की जाए या how to release energetic binds, personal growth के लिए ये सब कुछ ज़रूरी है, चाहे आप twin flame journey में हैं, चाहे कोई सी भी जर्नी में हैं। cord cutting rituals आपको निभाने पड़ेंगे। न्यू स्पेस बनाने के लिए, न्यू स्किल्स सीखने के लिए, इनर पीस पाने के लिए karmic cord cutting बहुत ज़रूरी है। इससे रिलेशनशिप को let go करने की हिम्मत मिलती है और पास्ट बर्डन से भी आप फ्री होने लगते हैं। हेलो, हाय, नमस्ते। love infinite channel में Laxmi Negi आपका स्वागत करती हैं। तो कैसे हैं आप? बहुत अच्छे होंगे। अगर आपका भी यही सवाल है कि karmic cord cutting किस तरह से की जाए, तो देखिए karmic cord cutting पहले तो ये समझ लीजिए कि ये कार्मिक लोगों से छुटकारा पाने का एक तरीका है, और किस लिए ये इस चीज़ को ध्यान रखें कि ये एक आपकी ही personal growth के लिए है। तो सबसे पहले karmic cord cutting rituals में पहली बात आती है अपने ऊपर ध्यान देने की, यानी कि आप salt bath ले सकते हैं। पिंक सॉल्ट होता है उसको आप, या समुद्री नमक होता है उसको अपने बकेट में पानी के उसमें डालकर उसके बाद एनर्जेटिक बॉडी को क्लींस करने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं, यानी कि नहाने के पानी में सॉल्ट वाटर मिक्स करके यूज़ करें। इससे आपकी जो एनर्जेटिक बॉडी है, एक तो फिजिकल बॉडी है जो दिखाई देती है, और जो एनर्जेटिक बॉडी है वो क्लींस करने के लिए और उसको बैलेंस करने के लिए salt bath का होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। दूसरा smudging का है, धूप दीप हवन वगैरह जो भी आप कर सकें, जिससे कि घर में एक अच्छा, अम, अरोमा फैले, यानी कि रूम, होम और ऑरा क्लिनजिंग के लिए और खुद के कनेक्शन से, खुद को कनेक्ट करने के लिए, अपने आप से री-एस्टेब्लिश करने के लिए इसकी बहुत ज़रूरत है। क्योंकि नोज़ के थ्रू धूप दीप हवन का जो गंध है वो जाती है, वो माइंड तक जाती है, आपके पीनियल ग्लैंड तक जाती है, जो कि आपको शांत और रिलैक्स करती है। ठीक है। तीसरा पॉइंट यही होगा cord cutting ritual के अंतर्गत कि जर्नल लिखना शुरू करें।
बोलने से पहले लिख लें कि आज मुझे तो कार्मिक से ऐसा ऐसे बोलना ही बोलना है, तो पहले लिख लें कि मुझे ये ये बोलना है, कहीं एक्स्ट्रा ना बोल जाए। साफ और सोफिस्टिकेटेड मैनर में जो भी बोलना चाहें उसे लिख लें। फिर सोचें कि बस अब मैंने इसमें तो लिख ही दिया है, बोलने की क्या ज़रूरत है, वो तो पेपर पे आ ही गया। अब पेपर पर आ गया तो उसे उठा के जला दें। क्लियर होगी बात? सच बता रही हूँ, बहुत रिलैक्स मिलेगा आपको। सामने बोलना भी नहीं पड़ेगा कार्मिक से, बहस भी नहीं होगी, किसी भी तरह का आर्ग्यूमेंट और ब्लेम भी सुनने को नहीं मिलेगा, और आपका काम भी हो जाएगा चुपचाप तरीके से। कुछ भी नहीं किया आपने, कोई पैसा नहीं लगा। आपके मन में जो भी थॉट आया, आपको लगा आज तो मैंने उसको ये ये बोल ही देना है, लेकिन आपको पता है फिर वो कार्मिक्स हाथ पैर भी उठा सकते हैं, मुंह से कुछ भी बोल सकते हैं कि आपका सारा दिन जाएगा। तो आपने जो सोचा वो, लेकिन आप ये सोचें कि गलत नहीं बोलूँगी, अच्छे अच्छे तरीके से अच्छे मैनर में लिख लिख लूँगी। लिख कर आपने उसको एक बार फिर से पढ़ लीजिए, नहीं और चैन मिल रहा तो तीसरी बार फिर से पढ़ लीजिए और उस पेपर को जला दीजिए। ठीक है। फोर्थ है आपका meditation. cord cutting के लिए ये बहुत ज़रूरी है। देखिए ये तीनों ही बातें आपके लिए भी personal growth के लिए बहुत अच्छी हैं, और साथ ही साथ क्या हो रहा है, karmic SE CORD CUTTING हो रही है। salt bath लेंगे तो सॉल्ट डाल देंगे नहाने के पानी में, ठीक है। smudging करेंगे, घर आपका, रूम आपका, आपके जो रिचुअल्स होते हैं वो भी आपके उसमें कवर हो जाएंगे। और आप जो भी कुछ आपके स्किल्स हैं, जैसे कोई अगर आप TAROT reader हैं या कोई हीलर हैं, तो उससे भी घर बहुत महकता है, सुंदर होता है। आप तो सुंदर होंगे ही होंगे, आपको तो शांति मिलेगी ही मिलेगी। जो भी कोई अननोन भी घर में आएगा वो कहेगा वाह क्या घर महक रहा है। तो इस तरह से ये भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर कुछ एस्थमेटिक प्रॉब्लम है तो smudging नहीं हो पाती है, तो आप आ, कुछ अरोमा का भी थोड़ा सा क्लिनजिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, बट हल्के उसमें, है ना। तीसरा मैंने बताया है जर्नलिंग कर लीजिए, अपने मन की सारी बात लिख कर जला दीजिए। चौथा है meditation. ये सारी बातें आपको क्लिनज कर रही हैं, ठीक है। अपने कार्मिक को विजुअलाइज करके cord cutting करें, महसूस करें इस एनर्जेटिक कॉर्ड को या इस रस्सी को। हिंदी में कॉर्ड मीन्स एक रस्सी, एक तार आपका और उनका बंधा हुआ, मिला हुआ है ना। तो हमारे सबसे किसी ना किसी तरह के कॉर्ड्स होते ही हैं, क्यों पिछले जन्म के बंधन होते हैं ना, इसी वजह से हम यहाँ पर एज ए आत्मा तो होती है, लेकिन कभी दूसरे फॉर्म में आ जाते हैं, फिजिकल फॉर्म में आ जाते हैं, मेल फीमेल बॉडी में, ठीक है। तो ये एनर्जेटिक कॉर्ड या रस्सी को महसूस करें, meditation में बैठें और सोचें कि अब ये कार्मिक बंधन जो मुझे और मेरे हाईएस्ट गुड के लिए सर्व नहीं करता है, अच्छे से मुझे हाईएस्ट अच्छा इंसान बनाने में प्रोग्रेसिव नहीं है, तो उसे मैं रिलीज करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ। I release you and I release me from these bonds. इन इन बंधनों से मैं अपने आप को और तुम्हें भी रिलीज करती हूँ, छोड़ती हूँ मैं। किसे? जो भी आपके कार्मिक हैं उनका नाम लेके या उनके जो भी आप उनका लेवल लेबल है उस तरह से, कोई भी हो सकते हैं आपके, ठीक है। ऑल कॉर्ड्स आर डिस्ट्रॉयड, ये सोचें उसके बाद, और सभी डायमेंशन से, टाइम से एंड प्लेन से, ये सभी तरह का ये कार्मिक बंधन अब ये दोबारा नहीं लौटेगा, इसको सोचें। जब भी आप meditation में बैठें, एक बार फिर से बता दूं, कार्मिक को विजुअलाइज करके cord cutting करें, सोचें कि हाँ उसका और मेरा कॉर्ड मिल रहा है, लेकिन ये कहें कि तुम मुझे किसी भी तरीके से हाईएस्ट गुड के लिए सर्व नहीं करते हो, तो मैं तुम्हें और अपने आप को इस बंधन से मुक्त कर रही हूँ और ये हमारा और तुम्हारा बंधन हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, ठीक है। और ये बंधन अब दोबारा इस जन्म में क्या अगले जन्म में भी वापस नहीं लौटेगा। एक बार रिलीज़ की गई एनर्जी वापस नहीं आएगी। मेरी सुंदर एनर्जी वापस मुझ में बह रही है, मुझे प्यार से भर रही है, जो कि पीसफुल एनर्जेटिक बाउंड्रीज क्रिएट कर रही है। एंड सो इट इज़. वाकई जो आपने बोला, अब जैसे meditation में क्या बोलना है वो मैंने अभी आपको बोला, उसको आप लिख लीजिए, लिखने के बाद बोल दीजिए एंड सो इट इज़, कि वाकई ऐसा ही हुआ है, या तथास्तु जैसे बोलते हैं ना भगवान, तो ऐसा ही हुआ है। फिर थोड़ी देर शांत होकर बैठ जाएं, कुछ ना बोलें, कुछ ना सोचें। हाँ, थॉट्स तो आएंगे, हम ये नहीं कह सकते कि हमारे विचार ही नहीं आने बंद हो गए हैं। सिक्सटी थाउजेंड थॉट्स हमारे माइंड में एक दिन में आते ही हैं, तो कैसे रुकेंगे? आने दीजिए, जस्ट विजुलाइज कीजिए as a third person. Thought आया चला गया, थॉट आया चला गया। किसी भी थॉट पर आकर रुक कर उस पर सोचने मत लग जाइए कि कोई भी एक थॉट आया, अच्छा बुरा, इमोशनल, रोने धोने वाला या गुस्से वाला, उस पर अटकना नहीं है। आया थॉट चला गया, आया थॉट चला गया, क्योंकि आप इमोशंस नहीं है, आप बॉडी नहीं है, है ना। तो ये ध्यान रखें, आप एक शांत प्योर आत्मा है। फील करें कि आपको प्रोटेक्शन मिल रही है सभी देवी देवताओं से, सभी एंजल्स से, आर्कएंजल माइकल से और लॉर्ड जीसस से, अल्लाह, अल्माइटी गॉड, जो भी आप कहें, एक सुप्रीम पावर जो हमें चलाती है, वाकई चलाती है। महसूस करेंगे तो आप जान पाएंगे कि हाँ, वो सभी तरह की अच्छी प्योर पायस एनर्जीज या एंजल एंजलिक एनर्जीज मेरे आसपास है, मुझे प्रोटेक्ट कर रही है, मेरे ऑरा को प्रोटेक्ट कर रही है। चाहे आप कार्मिक के साथ एक ही कमरे में रहते हो, ये सभी बातें आपके personal growth के लिए ज़रूरी हैं और यहीं से ही आपको cord cutting करनी पड़ेगी। हाँ, अगर आप कहते हैं meditation कितने टाइम करें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ट्वेंटी वन डेज़ का निश्चित कर लें, फोर्टी एट डेज़ का निश्चित कर लें, वन ज़ीरो एट टाइम and one zero eight days का निश्चित कर लें कि मुझे इतने दिन तक फिक्स करना है। बट वो सेम टाइम सेम प्लेस पे सेम डायरेक्शन पे करेंगे। अगर 108 दिन का किया तो 108 दिन करना होगा, चाहे आप कहीं भी हों, वो करना ही होगा आपको। ये इसीलिए अपनी सुविधा के अनुसार देख लीजिए। लेकिन जो आपने कमिटमेंट ईश्वर के प्रति और अपने प्रति दी है ना कि इतने दिन मैं करूँगा, इतने समय पे करूँगा और करूँगा ही करूँगा उस समय तक, तो वो कमिटमेंट आपकी कहीं और जानी नहीं चाहिए। अपने आप को कमिटमेंट दे दी तो फिर किसी की नहीं सुननी है। Thank you so much. Video valuable लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much. बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।